हलो जी नमस्कार केम छो राम राम साब सत्स्रिया काल एक बार फिर से तह दिल से आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे अपने यूटूब चैनल ट्रेन लाइप में अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल ट्रेन लाइप को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ खारिया खंगार से पिपाड रोड के बीच 30 किलो मिटर रूट खंड पर दोहरी करन कारिय के तहत नोन इंटरलोकिंग ब्लोक किया जा रहा है जिसके कारण 15 दिन तक 17 जोडी ट्रेनों का आवा गमन परवावित रहेगा अगर इसमें गाडियों की बात की जाए तो 3 ट्रेनों को पून रूप से रद किया जा रहा है और साथ ट्रेनों को आप मार्ग परवर्थित किया जा रहा है वह चार जोड़ी ट्रेनों को आनसे रूप से रद किया जा रहा है अगर इसके अंदर पूंड रड ट्रेनों की बात की जाए तो गाड़ी जोदपूर रिवाड़ी, जोदपूर भौपाल एक्सप्रेस, वय जोदपूर जेपूर सुपरपास एक्सप्रेस ट्रेन सामिल की गई है फिर बात करते हैं आंसे क robbery से रड ट्रेनों के बारे में जोदपूर हिसार जोदपूर से मेड़ता रोड तक 12-23 जून तक वैस सालासर एक्सप्रेस जोदपूर से डेगाना के बीच में 12-24 जून तक हावडा जोदपूर सुपरपास्ट मेड़ता रोड से जोदपूर के बीच 11-23 जून के 27 फेरो तक वह जोदपूर बठिंडा जोदपूर से लालगड तक 12-22 जून तक अकर परवर्टित मार्क से गुजने वाले ट्रेनों की बात की जाए तो रिसी के सबाड में ट्रेन 9 जून से वाया लालगड फलोदी होकर चल रही है वह जोदपूर जमुतवी एक्सप्रेस फलोदी लालगड के रास्ते वह मरुदर एक्सप्रेस 11-22 जून तक फुलेरा अजमेर मार्वार जंक्सन पाली के रास्ते जैसिलमेर जमुतवी एक्सप्रेस 13-20 जून तक अजमेर फुलेरा के रास्ते फिर बात करते हैं भगत की कोटी मनार गुड़ी एक्सप्रेस 16 से 20 जून तक दो फेरे मारवार जंग्सन अजमेर फुलेरा के रास्ते जोदपूर पूरी साप्तगी एक्सप्रेस 15 से 18 जून तक मारवार जंग्सन वे अजमेर के रास्ते भगत की कोटी तिरुचरापली साप् साहिक एक्सप्रेस 18 वह 22 जून को मारवार जंक्शन अजमेर वह फलेरा के रास्ते संचालित होगी तो ये थी एक छोटी सी इंफोर्मेशन मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थांक्यू सो मच